तो भाई लोग, जो ipl 2023 का मैच नंबर 40 है ना, इस मैच में दिल्ली कैपिटल के सामने कौन सी टीम होगी? Sunrisers Hyderabad. और यह मैच खेला जाएगा अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली यानी feroz shah kotla में। तो इस मैच में ना दोनों टीमों में ऐसे कौन से बल्लेबाज हैं जो आज के मैच में सबसे ज़्यादा रन मारेंगे, कौन से ऐसे गेंदबाज हैं जो सबसे ज़्यादा विकेट निकालेंगे। सोचो अगर हमें पता चल जाए कौन रन मारेगा कौन विकेट निकालेगा तो फैंटेसी क्रिकेट की जो विनिंग टीम है उसे बनाने में आसानी होगी ना, बिल्कुल आसानी होगी। तो फिकर नोट, आज की वीडियो में ना आपका भाई यही बताने वाला है। तो चलो फिर जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं और जानते हैं दोनों टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवेंस क्या हो सकती है। दिल्ली कैपिटल्स की बात करें तो आई थिंक डेविड वार्नर साहब बोलेंगे भाई साहब इस टीम ने बैक टू बैक दो मैच जीता है तो अब कोई चेंज ना करते, सेम प्लेइंग इलेवन के साथ उतरते हैं। वहीं दोस्तों हैदराबाद की कहानी बयां करें तो खराब चल रही है दुर्दशा। तो एडम मार्करम में भी हैरी ब्रुक की जगह पे आदिल रशीद या फिर ग्लेन फिलिप्स को खिला सकते हैं, क्योंकि वॉशिंगटन सुंदर बाहर हो गए तो किसी एक स्पिनर्स की जरूरत है, तो हो सकता है आदिल रशीद आ जाए इधर ग्लेन फिलिप्स की जगह पे, सॉरी हैरी ब्रुक की जगह पे। दूसरे चेंजेस की बात करें तो वॉशिंगटन सुंदर की जगह पे अब्दुल समद या किसी और इंडियन बल्लेबाज को। अभी देखते हैं क्या चेंज तो होने हैं, हैदराबाद के खेमे में कितने चेंज होने हैं वो देखने वाली बात होगी। इन दोनों टीमों की जो फाइनल प्लेइंग इलेवन होगी ना वो मैच स्टार्ट होने के दो से तीन घंटे पहले मेरे Telegram पे मिल जाती है भाई साहब। बस प्लेइंग इलेवन थोड़ी ना मिलती है आपको, आईपीएल के सभी मैचों की dream11 की विनिंग टीम भी मिलती है, वो भी एक नहीं दो नहीं तीन तीन, कहाँ पर मेरे Telegram पर। वैसे भी जिन लोगों ने मेरा Telegram ज्वाइन किया वो बहुत ही फायदे में, तो आप पीछे क्यों हो? आपको अगर सभी मैचों में फायदे में रहना है, जबरदस्त टीम चाहिए तो Telegram जरूर ज्वाइन करें। बस एक चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना है, आ, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लिया गया, इसलिए इधर उधर और कैसे मतलब मेरा Telegram ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में या जो कमेंट बॉक्स में पहला कमेंट है वहां पे जो लिंक मिलेगी बस वहीं से ज्वाइन करें। तो हमारे पास दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन आ गए। अब जानते हैं इसमें कौन चलेंगे कौन हो जाएंगे फ्लॉप, लेकिन उससे पहले ना थोड़ा सा पिच का बिहेवियर जान लेते हैं, कंडीशन जान लेते हैं और जानते हैं आज के मैच की कहानी क्या हो सकती है यहाँ के मैदान पे। तो अरुण जेटली के मैदान पे अभी तक टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के अस्सी मैच खेलेगा, जिसमें से टारगेट डिफेंड हुआ 35 मैच में, टारगेट चेज हुआ 45 मैच में। अगर हम यहाँ पे देखें चेज थोड़ा सा ज़्यादा हुआ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि डिफेंड नहीं होता, यहाँ पे मैचेस डिफेंड भी होते हैं। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 170 170 रन, मतलब थोड़ा सा मीडियम स्कोरिंग मैच होता है। तो बल्लेबाज और गेंदबाजों को ना थोड़ा बैलेंसिंग तरीके से अपनी टीम में रखना होता है, किसको लेना है किसको नहीं लेना वो हम आगे जानेंगे। इस मैदान का जो हाईएस्ट स्कोर है फर्स्ट इनिंग का 231 रन, जो कि दिल्ली कैपिटल के नाम पर है। लोएस्ट स्कोर है यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 66 ऑल आउट, ये भी दिल्ली कैपिटल्स के ही नाम पर है। इस मैदान पर जो हाईएस्ट टोटल चेज हुआ 218 रन, जिसे मुंबई ने चेन्नई के सामने 2021 में किया था। लोवेस्ट टोटल डिफेंड की बात करें 145 रन, जिसे हैदराबाद ने दिल्ली के सामने 2018 में किया था। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो 150 के नीचे इस मैदान पे 22 22 बार स्कोर बन चुका है। 150 से 169 के बीच में 22 टाइम स्कोर बन चुका, 170 से 189 के बीच में 21 टाइम स्कोर बन चुका, 190 या इससे ज़्यादा फर्स्ट इनिंग में 15 बार स्कोर बन चुका है। तो स्कोरिंग पैटर्न देखने के बाद आपको भी समझ में आ गया होगा कि ज़्यादातर यहाँ पे जो मैच हुए हैं वो मीडियम स्कोरिंग हुए हैं या फिर लो स्कोरिंग हुए हैं। हाई स्कोरिंग कभी-कभी होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है ना वो ड्राई एंड हार्ड है। इसकी वजह से होता क्या है कि जब तक बॉल नया होता है बैट पे काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से आता है, लेकिन जैसे जैसे मैच आगे बढ़ता है पिच यूज होता है, बॉल पुराना होता है, तो जो स्पिनर्स गेंदबाज है ना उनको काफ़ी ज़्यादा टर्न मिलता है। जो उनकी बॉल होती है ना थोड़ा सा बैट पे रुक कर आता है, कभी बॉल नीचे भी रहता है कभी ऊपर भी रहता है, क्योंकि यहाँ की जो कंडीशन है ना फिर स्लो कंडीशन हो जाती है, तो ऐसे में बल्लेबाजी करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। हालांकि जो बाउंड्री लेंथ है वो 62 मीटर से 70 मीटर की बहुत बड़ी बाउंड्री नहीं है, लेकिन जब बॉल बैट पे रुक कर आता है तो बल्लेबाजी करना मुश्किल होता ही होता है। इसलिए जो बल्लेबाज शुरू में बल्लेबाजी करने आते हैं उन बल्लेबाजों को अपनी टीम में जरूर रखें। जो मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करने आते हैं उनको देखना पड़ेगा कि स्पिनर के सामने कैसे खेलते हैं। बाकी जो स्पिनर्स गेंदबाज हैं इनको अपनी टीम में रख सकते हैं। बाकी तेज गेंदबाजों की बात करें तो जो थोड़ा सा वेरिएशन अच्छे से करते हैं, नकल बॉल, स्लोवर, इन सब चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं ना, उन तेज गेंदबाजों को भी आप अपनी फैंटेसी क्रिकेट टीम में जगह दे सकते हैं। ऐसा करते हैं ना, एक एक प्लेयर के बारे में जानते हैं कौन चलेगा कौन नहीं चलेगा। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे डेविड वार्नर की। डेविड वार्नर ने आखिरी के 10 मैच में 390 बनाए, काफी कमाल की फॉर्म में सभी मैचों में रन बना रहे कौन? डेविड वार्नर। और हैदराबाद से पहले खेलते थे, लेकिन हैदराबाद के सामने भी खेल चुके हैं, 331 रन बना चुके हैं हैदराबाद के सामने कौन? डेविड वार्नर। और भाई लोग जो दिल्ली का मैदान है ना, डेविड वार्नर को काफी ज्यादा पसंद है। यहाँ के मैदान पे 30 मैच खेला है, 801 रन बनाए, 30 मैच 801 रन, मतलब इस मैदान को रग रग से जानते हैं कौन? डेविड वार्नर। बढ़िया परफॉर्मेंस करते भी यहाँ पे। हालांकि भुवनेश्वर कुमार इनको कई बार फंसाते हैं, मयंक मार्कंडे भी इनको आउट कर चुके हैं, लेकिन मुझे लगता है डेविड वार्नर आज के मैच में फिर से 60-70 की पारी खेल सकते हैं। तो डेविड वार्नर को हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। और फिलिप सॉल्ट की बात करें तो आखिरी के 10 मैच में 223 रन, 10 मैच 223 रन बहुत ज़्यादा अच्छा तो नहीं कह सकते, बहुत खराब भी नहीं है। और जो पिछला मैच खेला था Sunrisers Hyderabad के सामने ना, उसमें खाता भी इनका ना खुला था। और इस दिल्ली के मैदान पे एक मैच खेला है, 5 रन बनाए, मतलब इस मैदान पे भी जो इनकी परफॉर्मेंस है ना कुछ खास नहीं है। भुवनेश्वर कुमार वैसे भी इनको फंसाते हैं, तो मुझे लगता है कि फिलिप सोल्ट भी आज के मैच में कुछ खास ना कर पाएंगे। आई थिंक इनसे भी ना हमें आज के मैच में थोड़ा सा बच के ही रहना चाहिए। मिशेल मार्श की बात करें, जिन्होंने आखिरी के 10 मैच में 173 रन बनाए, 3 विकेट निकाला, 10 मैच 173, 3 विकेट मिशेल मार्श। ऐसा लग रहा है कि कोई और प्लेयर की रिकॉर्ड्स मैं बता रहा हूं, लेकिन ये मिशेल मार्श का रिकॉर्ड है, बहुत खराब फॉर्म में चल रहा है ये भी। इससे पहले हैदराबाद के सामने 71 71 रन बना चुके हैं, 2 विकेट भी ले चुके हैं। 71 रन 2 विकेट बहुत ज्यादा अच्छा तो नहीं होता। और दिल्ली के मैदान पे 3 मैच खेला जिसमें 19 रन बनाए और शायद 3 विकेट निकाले, मतलब बल्ला तो इस मैदान पे इनका चलता ही नहीं है और विकेट तो एक आता ले लेते हैं यहाँ के मैदान पे। और भुवनेश्वर कुमार इनको भी कई बार फंसा चुके हैं, लेकिन मुझे लगता है मिशेल मार्श आज के मैच में ना आपको ऑलराउंडर परफॉर्मेंस दे के जाएंगे, तो इनको ना आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए और हो सके तो इनको कैप्टन एंड वाइस कैप्टन करना चाहिए। किसको? मिशेल मार्श को। मनीष पांडे की बात करें, आखिरी के 10 मैच में तीन रन, मतलब मनीष पांडे गजब की फॉर्म में, पांडे जी रन बना रहे हैं और हैदराबाद के सामने दो सौ उनहत्तर बना चुके हैं। पिछले सीजन तो ये भी हैदराबाद के साथ ही थे, लेकिन अभी हैदराबाद के सामने खेलेंगे। दो सौ उनसठ रन बना चुके हैं हैदराबाद के सामने कौन? मनीष पांडे। और जो दिल्ली का मैदान है मनीष पांडे को भी पसंद है, दस मैच खेला तीन सौ सत्तर बनाए, मतलब बढ़िया परफॉर्मेंस यहाँ पे करते हैं। भुवनेश्वर कुमार इनको फंसाते हैं, इसके अलावा मयंक मार्कंडे भी इनको आउट कर चुके हैं, लेकिन जिस तरह से टेक्निकल मजबूत है मनीष पांडे, स्पिन को बढ़िया खेलते हैं, मुझे लगता है चालीस पचास रनों की पारी आज के मैच में मनीष पांडे खेल सकते हैं। तो मनीष पांडे को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। सरफराज खान की बात करें, इन्होंने आखिरी के दस मैच में एक सौ अस्सी रन बनाए, हैदराबाद के सामने छिहत्तर बना चुके हैं, मतलब ना तो करंट परफॉर्मेंस अच्छी है और हैदराबाद के सामने भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस नहीं कर पाए हैं अभी तक। और दिल्ली के मैदान पे दो मैच खेला, इकतालीस रन बनाए, दो मैच इकतालीस रन, मतलब ये भी बहुत अच्छा नहीं है। यहाँ के मैदान पे भी सरफराज ने धोखा दे दिया, दिल्ली के मैदान पे भी अच्छी परफॉर्मेंस ना कर पाए। और, और टी नटराजन इनको कई बार फंसा चुके हैं, इसके अलावा उमरान मलिक भी इनको आउट करते हैं, तो मुझे लगता है सरफराज आज के मैच में कुछ खास ना कर पाएंगे। तो आई थिंक सरफराज से भी ना हमें आज के मैच में थोड़ा सा बच के ही रहना चाहिए। बाकी अक्षर पटेल की बात करें, आखिरी के दस मैच में तीन सौ दो रन बनाए, नौ विकेट निकाले, मतलब रन भी तीस पैंतीस चालीस डेली बना के जाते हैं, एक आता दो विकेट भी लेके जाते हैं। कौन? अक्षर पटेल। हैदराबाद के सामने दो सौ अड़तीस रन बना चुके हैं, पंद्रह विकेट भी ले चुके हैं, मतलब हैदराबाद की टीम पहले से भी अक्षर पटेल को काफी ज्यादा पसंद है। और दिल्ली के मैदान पे इन्होंने चौदह मैच खेला, उन चौदह मैच में तीन सौ छह रन बनाए और तेरह विकेट भी निकाला, मतलब इस मैदान पे जो अक्षर पटेल होते हैं ना ऑलराउंडर परफॉर्मेंस करते ही करते कहाँ पे, दिल्ली के मैदान पे थोड़ा सा टी नटराजन और भुवनेश्वर कुमार के सामने फंसते हैं, लेकिन मुझे लगता है अक्षर पटेल आज के मैच में फिर से ऑलराउंडर परफॉर्मेंस देंगे, इसलिए इनको भी ना हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। अमन हाकिम खान की बात करें तो इन्होंने आखिरी के दस मैच में दो सौ सत्ताईस बनाए, दस मैच दो सौ सत्ताईस रन, कुछ खास तो नहीं है ना? हाँ बिल्कुल भी खास नहीं है। हैदराबाद के सामने जो एक मैच खेला बस चार रन बना पाए थे, मतलब हैदराबादियों ने इनको चलने भी ना दिया था। और दिल्ली के मैदान पे भी दो मैच खेला, आठ रन बनाए, मतलब दिल्ली का मैदान अमन हाकिम खान को भी पसंद ना आया, तो मुझे लगता है ये भी आज के मैच में कुछ खास ना कर पाएंगे, तो इनसे भी ना हमें आज के मैच में थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। रिपल पटेल की बात करें, आखिरी के दस मैच में एक सौ सत्तानबे बनाए, दस मैच एक सौ सत्तानबे रन, ये भी कुछ खास नहीं होता, वैसे भी काफी नीचे बल्लेबाजी करने आए थे, वैसे भी काफी नीचे बल्लेबाजी करने आते हैं। और पिछला मैच जो खेला था हैदराबाद के सामने पांच रन पे चलते बने थे, तो मुझे लगता है ये भी कुछ ना कर पाएंगे आज के मैच में रिपल पटेल, तो इनसे भी ना हमें आज के मैच में थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे आनिश नोकिया की बात करें, जिन्होंने आखिरी के दस मैच में तेरह विकेट निकाले, किसने? नोकिया ने। दस मैच तेरह विकेट, मतलब सभी मैचों में एक दो विकेट ले जाते हैं। इसके अलावा सात विकेट ले चुके हैं सनराइजर्स हैदराबाद के सामने, मतलब ठीक ठाक गेंदबाजी करी हैदराबाद के सामने। और जो दिल्ली का मैदान है इस पे चार मैच खेला, पांच विकेट निकाले, मतलब ठीक ठाक है, बहुत अच्छा नहीं कह सकते, लेकिन मुझे लगता है नोकिया आज के मैच में एक दो या तीन विकेट भी ले सकते हैं, तो आनिश नोकिया को आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। कुलदीप यादव की बात करें तो इन्होंने आखिरी के दस मैच में ग्यारह विकेट निकाले, दस मैच ग्यारह विकेट, मतलब कुलदीप को इस बारी उतने ज्यादा विकेट नहीं मिल पा रहे हैदराबाद के सामने। इससे पहले बारह विकेट ले चुके हैं, मतलब बारह विकेट ठीक ठाक है, बढ़िया गेंदबाजी कर चुके हैं हैदराबाद के सामने। और दिल्ली के मैदान पे सात मैच खेला, आठ विकेट निकाले, मतलब यहाँ के मैदान पे कुछ खास नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कुलदीप यादव आज के मैच में दो तीन विकेट लेकर जाएंगे ही जाएंगे। तो कुलदीप यादव को हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। ईशांत शर्मा की बात करें तो इन्होंने आखिरी के दस मैच में बारह विकेट निकाले, मतलब ईशांत शर्मा भी सभी मैचों में एक आधा विकेट निकाल लेते हैं। और हैदराबाद के सामने इससे पहले पांच विकेट ले चुके हैं और दिल्ली के मैदान पे नौ मैच खेला, नौ विकेट निकाला, मतलब सभी मैचों में एक आधा विकेट निकाल लेते हैं ईशांत शर्मा। मुझे लगता है एक आधा विकेट तो मिल जाएगा शर्मा जी को आज, लेकिन थोड़ा सा महंगे भी साबित हो सकते हैं। कौन? ईशांत शर्मा। तो ईशांत शर्मा से ना हमें आज के मैच में थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। मुकेश कुमार की बात करें तो इन्होंने आखिरी के दस मैच में तेरह विकेट निकाले, दस मैच तेरह विकेट, आ, मतलब एक दो विकेट सभी मैचों में ये भी निकाल लेते हैं। पिछला मैच जो हैदराबाद के सामने खेला था उसमें स्कोर को डिफेंड तो कर लिया था, लेकिन विकेट ना मिले थे, विकेट का खाता ना खुला था। दिल्ली के मैदान पे तीन मैच खेले और तीन ही विकेट निकाले, मतलब सभी मैचों में एक आधा विकेट निकाल लेते हैं यहाँ के मैदान पे। और मुझे लगता है आज के मैच में ना एक दो विकेट तो लेके ही जाएंगे। कौन? मुकेश कुमार। तो इसलिए मुकेश कुमार को मुझे लगता है आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे अभिषेक शर्मा की बात करें तो आखिरी के दस मैच में दो सौ बत्तीस बनाए, दस मैच दो सौ बत्तीस रन, कभी ओपन कराया जाता है, कभी मिडिल ऑर्डर में खिलाया जाता है, जहां खिलाया जाता है अभिषेक शर्मा रन बनाते हैं। दिल्ली के सामने इससे पहले अट्ठावन रन बना चुके हैं, एक विकेट ले चुके हैं, तो मतलब ठीक ठाक है, बहुत अच्छी तो नहीं कह सकते कि दिल्ली के सामने ये परफॉर्मेंस कर चुके हैं पहले। दिल्ली के मैदान पर इससे पहले दो मैच खेला, अड़तालीस रन बनाए, दो मैच अड़तालीस रन, ठीक ठाक कह सकते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा अच्छा तो नहीं कह सकते। कुलदीप यादव के सामने अभिषेक शर्मा फंसते हैं। इसके अलावा आनिस नोकिया और अक्षर पटेल ने भी इनको आउट किया है, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में ना चालीस पैंतालीस रनों की ताबड़तोड़ पारी खेल सकते हैं। कौन? अभिषेक शर्मा। तो अभिषेक शर्मा को हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। मयंक अग्रवाल की बात करें तो आखिरी के दस मैच में दो सौ अट्ठाईस रन, दस मैच दो सौ अट्ठाईस रन मयंक अग्रवाल के हिसाब से काफी ज्यादा खराब है ना, हाँ जी बिल्कुल खराब है। दिल्ली के सामने इससे पहले तीन सौ सोलह बना चुके हैं, मतलब दिल्ली के सामने ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर चुके हैं मयंक अग्रवाल, लेकिन जो दिल्ली का मैदान है ना ये इनको पसंद नहीं है। दस मैच खेला एक सौ बहत्तर, दस मैच एक सौ बहत्तर यहाँ के मैदान पे जल्दी आउट हो जाते हैं मयंक अग्रवाल जी। अक्षर पटेल और कुलदीप यादव दोनों इनको फंसाते, मतलब स्पिन के सामने चल ना पाते मयंक अग्रवाल। और जिस तरह से ये पिच स्लो है ना दिल्ली वाला, मुझे लगता है कि मयंक अग्रवाल आज के भी मैच में दस बारह पंद्रह ही बना पाएंगे, लंबी लंबी पारी ना खेल पाएंगे। तो आई थिंक इनसे भी ना हमें थोड़ा सा बच के रहना चाहिए आज के इस मैच में। बाकी राहुल त्रिपाठी की बात करें, नाम तो सुना होगा, आखिरी के दस मैच में दो सौ अट्ठारह बनाए, दस मैच में दो सौ अट्ठारह, जिसमें से एक मैच में सत्तर अस्सी की पारी आई थी, बाकी के नौ मैच में कुछ कर ना पाए और दो सौ सतासी रन इससे पहले दिल्ली के सामने ठोक चुके हैं। लेकिन जो दिल्ली का मैदान है वो भी राहुल त्रिपाठी को पसंद ना आया। दो मैच खेले सोलह बनाए, दो मैच सोलह, मतलब फ्लॉप हो गए यहाँ के भी मैदान पे। अब कुलदीप यादव और अक्षर पटेल इनको कई बारी फंसा चुके हैं, इसके अलावा ईशांत शर्मा भी इनको आउट कर चुके हैं। तो मुझे लगता है कि राहुल त्रिपाठी भी आज के मैच में ना चलेंगे, तो इनसे भी ना हमें आज के मैच में थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। एडम मार्करम की बात करें तो आखिरी के दस मैच में दो सौ चौंतीस रन बनाए, एक विकेट निकाला। मार्करम बढ़िया बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन इन बाकी सब बल्लेबाजों को फॉलोअप देख के ना इनके बल्ले से भी अब उतने रन ना निकल रहे हैं। दिल्ली के सामने इससे पहले पैंतालीस रन बना चुके हैं, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं होता। अक्षर पटेल इनको कई बार फंसा चुके हैं। इसके अलावा आनिस नोकिया के भी सामने आउट होते हैं, लेकिन मुझे लगता है एडम मार्करम आज के मैच में ना ऑलराउंडर परफॉर्मेंस देंगे। कैसे? मुझे लगता है पचास साठ रनों की पारी खेलेंगे और इस मैदान पे ना गेंदबाजी करते नजर आएंगे और एक आता या दो विकेट भी ले जाएंगे। इसलिए एडम मार्करम को आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए और हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन करना चाहिए। किसको? एडम मार्करम को। मुझे लगता है इस मैच में ना हैरी ब्रुक की जगह पे ग्लेन फिलिप्स भी खेलते नजर आ सकते हैं, मिडिल ऑर्डर में फिनिश करेंगे। आ, लेकिन ग्लेन फिलिप्स खेलेंगे तो वो भी ना चलेंगे, तो ग्लेन फिलिप्स से भी ना हमें थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। हेनरी क्लासन की बात करें तो आखिरी के दस मैच में दो सौ अट्ठाईस बनाए, ये फिनिश करने आते हैं और बहुत अच्छी तरीके से फिनिश करके जाते हैं। कौन? हेनरी क्लासन। और इससे पहले बावन बावन रन बना चुके, शायद दो मैच खेला है दिल्ली के सामने, एक मैच में ना चले थे और एक मैच में बढ़िया पारी खेली थी। मतलब हम कह सकते हैं दिल्ली की टीम इनको थोड़ा बहुत पसंद है। हालांकि आनिस नोकिया के सामने कई बारी फंसते हैं, अक्षर पटेल भी इनको आउट कर चुके हैं, लेकिन मुझे लगता है जिस तरह से फिनिश करने आते हैं ना पैंतीस चालीस रनों की ताबड़तोड़ पारी खेल सकते हैं। कौन? हेनरी क्लासन। तो हेनरी क्लासन को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। अब्दुल समद की बात करें तो इन्होंने आखिरी के दस मैच में दो सौ उनतालीस रन बनाए, दो विकेट भी निकाला। किसने? अब्दुल समद ने। मतलब डोमेस्टिक में बढ़िया परफॉर्मेंस करके आए, जो हैदराबाद के लिए भी खेला, तीन मैच खेला था, तीन मैचों में दो पारी अच्छी आई थी, एक में ना चले थे, बाहर कर दिया था पता नहीं क्यों। और दिल्ली के सामने इससे पहले तिहत्तर रन तिहत्तर बना चुके हैं, दो विकेट निकाल चुके हैं। हालांकि दिल्ली के सामने ज्यादा मैच खेला नहीं, जितना भी खेला ठीक ठाक ही खेला है। आ, दिल्ली के मैदान पे एक मैच खेला था, दस रन बनाए थे, मतलब दिल्ली के मैदान पे जो एक मैच खेला था उसमें चल ना पाए थे। आनिस नोकिया और अक्षर पटेल इनको आउट कर चुके हैं और मुझे लगता है अब्दुल समद खेलेंगे। जिस तरह से इनका जो कॉन्फिडेंस है डाउन किया गया है ना, तो मुझे लगता है ये ना चलेंगे, दस बारह ही बना पाएंगे। तो I think Abdul Samad से भी ना हमें आज के मैच में थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। मार्को यानसन की बात करें, इन्होंने आखिरी के दस मैच में तेरह विकेट निकाले, मतलब सभी मैचों में एक आता दो विकेट मार्को यानसन निकाल लेते हैं। इसके अलावा बल्लेबाजी भी ठीक ठाक करते हैं और जो पिछला मैच खेला था दिल्ली के सामने उसमें एक विकेट निकाला था। हालांकि अगर ये खेलेंगे आज के मैच में ना तो ये एक आधा विकेट तो मिल जाएगा, लेकिन काफी ज्यादा महंगे हो सकते हैं। कौन? मार्को यानसन। अगर ये खेलेंगे तो इनसे थोड़ा सा बच के रहना। इनकी जगह पे ना आदिल रशीद भी खेल सकते हैं, जिन्होंने आखिरी के दस मैच में बारह विकेट निकाले, मतलब बहुत अच्छा तो नहीं है, दस मैच बारह विकेट। और दिल्ली के मैदान पे तीन मैच खेला, दो विकेट निकाले। ये इस मैदान पे भी अच्छी गेंदबाजी ना कर पाए, लेकिन जिस तरह से पिच यूज हो चुका है ना, आदिल रशीद खेलेंगे तो एक दो या तीन विकेट ले सकते हैं। मार्को यानसन खेलेंगे तो उनको नहीं लेना, आदिल रशीद खेलेंगे तो उनको अपनी फंटेसी क्रिकेट टीम में जगह दे देनी है। वहीं बात करें भुवनेश्वर कुमार की, आखिरी के दस मैच आठ विकेट, मतलब भुवनेश्वर कुमार को भी विकेट सिकेट ना मिल रहे। दिल्ली के सामने इससे पहले सोलह विकेट निकाल चुके हैं, मतलब दिल्ली के सामने तो बढ़िया गेंदबाजी करते हैं और जो दिल्ली का मैदान है ना इस पे भी बढ़िया गेंदबाजी करते हैं। आठ मैच खेला है, ग्यारह विकेट निकाले, मतलब इस मैदान पे पहले अच्छी गेंदबाजी करते थे, अभी जिस तरह से करंट परफॉर्मेंस है ना भुवनेश्वर कुमार की, मुझे लगता है एक आधा विकेट तो मिल सकता है, लेकिन थोड़ा सा महंगे साबित हो सकते हैं। तो I think Bhuvneshwar Kumar से भी हमें आज के मैच में बच के रहना चाहिए। मयंक मार्कंडे की बात करें तो इन्होंने आखिरी के 10 मैच में 15 विकेट निकाले हैं, यानी मयंक मार्कंडे बहुत अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं आप, 10 मैच 15 विकेट बढ़िया। और दिल्ली के सामने जो एक मैच खेला था और दिल्ली के सामने अभी तक 4 विकेट ले चुके हैं, तो मतलब ज़्यादा खेले नहीं, ज़्यादा मौके ना मिले, फिर भी 4 विकेट तो ले ही चुके हैं ना। और बात करें दिल्ली के मैदान पे तो एक मैच खेला एक विकेट मिला था, अच्छी तो ना कर पाए थे, एक मैच में एक विकेट अच्छा ना कहेंगे, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में 2-3 विकेट मयंक मार्कंडे निकाल सकते हैं, इसलिए मयंक मार्कंडे को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। टी नटराजन की बात करें तो इन्होंने आखिरी के 10 मैच में 12 विकेट निकाले, 10 मैच 12 विकेट, मतलब ये भी 1-2 विकेट सभी मैचों में निकाल रहे हैं। इसके अलावा 6 विकेट दिल्ली के सामने पहले भी चटका चुके हैं, कौन? टी नटराजन। और मुझे लगता है आज के मैच में ना 1-2 विकेट फिर से टी नटराजन लेके जा सकते हैं, तो इसलिए टी नटराजन को हमें अपनी टीम में आज के मैच में जगह देनी चाहिए। आ, बाकी उमरान मलिक की बात करें, आखिरी के 10 मैच में 12 विकेट निकाले, 10 मैच 12 विकेट बहुत ज़्यादा अच्छा तो नहीं है, और दिल्ली के सामने 3 विकेट पहले भी ले चुके हैं, लेकिन जो ये पिच है यहाँ पे स्लोवर गेंदबाजों को थोड़ा हेल्प करता है, तेज गेंदबाजों को ना गति पसंद आ सकती है बल्लेबाजों के, तो मुझे लगता है उमरान मलिक को हो सकता है आज के मैच में थोड़ी पिटाई सिटाई हो सकती है, तो उमरान मलिक से ना हमें आज के मैच में बच के रहना चाहिए। तो भाई लोग हमने ना यहाँ पे सभी प्लेयर्स के बारे में जान लिया कि इनकी परफॉर्मेंस आज के मैच में अच्छी हो सकती है और कौन हो सकता है फ्लॉप। उम्मीद है इस वीडियो से हेल्प मिलेगी फैंटेसी क्रिकेट की टीम बनाने में। बाकी आप मेरी टीम का इंतजार कर रहे हो तो दे रहा हूं मैं अपनी टीम, उससे पहले प्लीज भाई का चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं आपके लिए मेहनत करता हूं ना, और आपको ये भी पता है मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी थोड़ी ना हूं, मैं तो आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूं, तो अपने भाई का सपोर्ट जरूर करें। करना क्या है भाई साहब, कुछ भी तो नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना। और भाई लोग अगर आपको इस मैच की बिल्कुल सटीक टीम चाहिए और ये जानना है कि कौन से प्लेयर आज के मैच में चलेंगे, कौन से प्लेयर फ्लॉप हो जाएंगे, तो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है the sport Prince consultancy, इस ऐप पे ना आप सारी जानकारी ले सकते हैं आज के मैच के dream11 की जबरदस्त टीम वाली क्या होगी, dream11 की जबरदस्त टीम क्या होने वाली है, कौन से खिलाड़ी चलेगा, कौन से खिलाड़ी ना चलेगा। इसके अलावा ना आप इनको व्हाट्सअप करके भी ये सारी चीज़ें पूछ सकते हैं, तो है ना आसान और ज़बरदस्त। तो अभी डिस्क्रिप्शन में जाएं, ऐप को डाउनलोड करें और आज से ही स्टार्ट हो जाए। बाकी इंतजार खत्म। ये रही मेरी टीम, ये जो मैंने टीम बनाई है ना बहुत ही एनालिसिस करने के बाद बनाई। होता है क्या, वो सारी एनालिसिस मैं वीडियो में भी कर सकता हूँ, लेकिन वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, आप भी बोर हो जाओगे, मैं भी थक जाऊंगा। इंपॉर्टेंट क्या है आपके लिए ज़बरदस्त टीम बनाना, जो कि मैंने दे दी। बाकी अगर आपको इस मैच की 2-3 टीम चाहिए ना तो क्या करना, कुछ भी नहीं करना भाई साहब, डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पे Telegram की लिंक मिलेगी, ज्वाइन कर लेना। मैच स्टार्ट होने के 20-25 मिनट पहले आपको इस मैच की जो फाइनल टीम है ना वो मेरे Telegram पे मिल जाती है, वो भी एक नहीं दो नहीं तीन तीन टीम मिलती है। वैसे भी जिन लोगों ने मेरा Telegram ज्वाइन किया बहुत ही फायदे में है। आपको पता है ना आधा आईपीएल खत्म हो गया, बचे हुए आधे आईपीएल के मैचों में आपको जबरदस्त वाली टीम चाहिए तो Telegram जरूर ज्वाइन करें। बस एक चीज़ का ध्यान देना, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लिया गया, इसलिए इधर उधर और किसी ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में या जो कमेंट बॉक्स में पहला कमेंट है वहां पे जो लिंक मिलेगी बस वहीं से मेरा Telegram ज्वाइन करें। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की pitch report, match preview and fantasy pick के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.